ओम सिरी गनी साय नमा दोस्तू एश्टो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आठ जनवरी रविवार के रासी फलक के बारे में कि यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पकुन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आ आज पॉजटिव रहने वाला हैं दोस्तों घर परिवार में आज कोई सुब कार्य संपन होनी की संभावना बन रही हैं परिवार में आज उत्सव का माहौल हो सकता है संतान पक्ष को लेकर आज आपकी चिंताएं दूर हो सकती हैं तथा आपको किसी प्रकार का कोई संभावना अच्छी बन सकती है ऐसे में सोची समझी रणनीती के तहद कार्य करें जिससे घर में आपका कद बढ़ सके दोस्तों साती सात आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है इसलिए अपने कार्य पर पूरी तरह से आज ध्यान केंद्रित रखें कहीं पुंजी हासिल होंगे दोस्तों आज आपके सभी काम आसानी से संपन होने से मन में प्रसनता और ताजगी बनी रहेगी अचानक से कोई आर्थिक समस्या हल होने से अपने आपको तनाव मुक्त आज आप महसूस करेंगे इस समय ग्रह इस्तिती आपके व्यक्तित्व को प्रभाव साली बना रही है घर तता समाज में आपको अपनी योगता द्वारा मान सम्मान प्राप्त होगा धर्मिक वे आध्यात्मिक छेत्र में आपका आज विसेस रुजहन रहेगा इनकी वज़े से आपकी सोच अधिक शकारात्मक और संतुलित रहेगी दोस्तो साति साथ दूसरों की सलाह की अपेक्षा अपनी योगता और छमता पर अधिक विस्वास करें दोस्तो आज का दिन आपके सपने और महत्व कांचाओं को पूरा करने का है पूरे मनुयोग से अपने कार्यों के पृति आज आप समर्पित रहें साथ शाथ प्रॉपर्टी से संबंदित रुके हुए आज कार्ये आपके पूरे होंगे इसलिए अपना ध्यान इन पर केंद्रित रखें पैसे संबंदित निवेश के लिए भी आज का दिन बहुती उत्तम है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो अनावशक किसी तरह का आज विवाद उत्पन होने की संभावना बन रही है किसी अन्य व्यक्ति की वज़े से घर में आज तनाव का माहूल हो सकता है धन अचल संपत्ति को ले करके विवाद उत्पन होने की भी संभावना बन सकती है यदा कदा उतार चड़ाव उत्पन होने की भी संभावना होती है तो उससे भी आज आप दूर रहने का प्रियास करें आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तो कभी कभी आलस की वज़े से आपके कारों में रुकाबट आ सकती है ध्यान रखें कि थोड़ी सी लापरभाई आपको अपने लक्षे से भटका देगी किसी प्रिकार की दूविदा की इस्तिती में किसी अनुभवी वेक्ति की सला आपके लिए फायदे बंद रहेंगी दोस्तो साथ साथ आपको एक बात का विसे सुरूप से यह भी धियान रखना है कि कई बार कठोर वानी से अकसर कुछ लोगों में नाराजगी उत्पन हो जाती है इसलिए अपनी बोलचाल का लहजा नरम रखें काम की अधिक्ता का भी प्रबाब आपकी सेहत पर पड़ सकता है इसलिए लगातार आराम भी लेते रहें दोस्तो ईगो और अति आत्म विश्वास की भावना आपकी मुख्य कमजोरी है इन पर आप काबू बना कर रखें क्योंकि इस वज़े से कुछ लोगों के साथ संबंद आज आपके खराब हो सकते हैं फौन और मित्रों के साथ अपना समय व्यर्थ ना करें साथ साथ किसी बाहरी व्यक्ती के हस्त सेप की वज़े से कुछ तनाव उत्पन हो सकता है और घर के बड़े बुजर्गों का अपमान होने की भी आशंका है साथ साथ आज खर्चों की भी अधिक्ता के कारण बजट भी गड़बडा सकता है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों पती पतनी के आपस में मधूर संबंद रहेंगे वेस्तता के बावजूद परिवार के लिए समय निकानना घर के बातावरन को और भी खुसनुमा बनाएगा परिवार के साथ मनोरंजन वेस्ट सोपिंग में आज समय व्यतीत होगा इस से घर में खुसी का माहौल और अधिक रहेगा साथ साथ एविवाईतों के लिए भी आज कोई अच्छा रिस्टा आ सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों पिछले कुछ दिनों से जिन बिजनिस पार्टियों से अच्छी बात चीत चली आ रही है आज उनके बहतर परिणाम सामने आने वाले हैं महत्मपोन उपलब्दियां आज आपको प्राप्ट होंगी नोकली पेशा वेक्तियों का कोई टारगेट पूरा होने से आज सुकून रहेगा वेविशायक इस्थल पर आज आपका रुत्वा बना हुआ रहेगा कर्मचारियों का अपने कारेक के प्रती पूरी तरह से समणपन भाव रहेगा जिसके वज़े से काम समय पर आज आपको पूरे प्रतीत होते हुए नजर आएंगे साथ साथ प्रापर्टी के वेवसाय से जुड़े लोगों की आज कोई बड़ी डील होने की संभाव ना है साथ ही पबलिक डीलिंग में आज आपको मुनाफा होगा नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को कोई ओफिस्यल यात्रा आज करनी पड़ सकती है मीडिया तथा मार्केटिंग संबंदित वेवसाय से जुड़े लोग आज बहतरे इन उपलवदियां प्राप्त कर सकते हैं इसलिए अपने संपर्क सूत्रों के साथ जादा से जादा समय व्यतित करें दोस्तो आज आज आपको कारचित्र में मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम हासिल होंगे जिसकी बज़े से आपका मन भहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको किसी समय ठकान और कमजोरी महसूस हो सकती है इसके लिए आप अपने खानपान पर विसेश रूप से ध्यान दें साते सात आज आज आप आरवेदिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो साते सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या है दोस्तों हम आपको जी उपाई को बताने जा रहे हैं इस उपाई को आपको रातरी के समय करना है आपको यह उपाई रात को सोते समय करना है जै दोस्तों आपको करना क्या है जै दोस्तों आप सबसे पहल इस नानादी से निर्वत्र होने के बाद इस दूद को किसी बबूल के पेड़ की जड़ में डाल दें या दोस्तो ऐसा करने से आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और भगवान शुरदेव का शिरवाद आप पर सदेव बना रहेगा या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विशेश लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै शुरदेव वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद